हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका MIND EXAM के यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? इस वीडियो में साथियों हम बात करने वाले हैं DSSB MTS भर्ती 2024 के बारे में। जी हाँ साथियों, आप में से काफी ज्यादा डाउट ये आ रहे थे कि आखिर इस एमटीएस भर्ती की जॉब प्रोफाइल क्या है, यानी इसमें हमें क्या काम करवाया जाएगा, हमें कितनी सैलरी मिलने वाली है और साथ में इसमें प्रमोशन किस बेस पर होते हैं और कितने साल के बाद प्रमोशन होते हैं और ये नौकरी आखिर कैसी है। कंप्लीट इंफॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। साथ में दोस्तों कुछ और भी आपके डाउट थे जो आपको सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर डाउट थे, साथ में एग्जाम पैटर्न को लेकर डाउट थे, आपकी एग्जाम कब तक होगी, सारी डिटेल दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है। अगर आपने Form अप्लाई कर दिया है तो दोस्तों साथ में अगर आपने अभी तक Form अप्लाई नहीं किया तो 8 मार्च 2024 तक आप इस भर्ती का Form अप्लाई है वो डीएसएसबी ऑनलाइन की वेबसाइट में जाकर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों कंप्लीट जानकारी देख लेते हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। सबसे पहले दोस्तों इस भर्ती को लेकर हम बात कर लेते हैं कि आखिर दोस्तों ये भर्ती है वो इसकी जॉब प्रोफाइल क्या है। जॉब प्रोफाइल का मतलब है कि दोस्तों इसमें मेनली आपका काम क्या होगा। अगर आप यहाँ फाइनली सिलेक्शन लेते हैं तो इस भर्ती में आपका काम क्या रहने वाला है। दोस्तों ये भर्ती है वो अलग-अलग डिपार्टमेंट में डीएसएसबी में आई हुई है। दोस्तों डीएसएसबी सिर्फ आपका एक एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली एजेंसी है, परंतु दोस्तों जो वैकेंसीज आपकी भरी जाएगी वो दिल्ली में जो दिल्ली गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं, दिल्ली गवर्नमेंट के अलग-अलग डिपार्टमेंट हैं, उनमें दोस्तों इनकी आपकी है वो भर्ती की जाएगी और इनका दोस्तों काम में लिया जाएगा। तो यहाँ दोस्तों जो आपकी भर्ती आप देखेंगे तो दोस्तों जैसे कि मल्टीटास्किंग है, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है, इसमें आपके एक सौ चौरानवे वैकेंसीज है। तो दोस्तों जो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है उस डिपार्टमेंट में दोस्तों एक सौ चौरानवे एमटीएस को भर्ती किया जाएगा। अब एमटीएस का काम क्या होता है? एमटीएस का मतलब है मल्टीटास्किंग स्टाफ, यानी वो एक ऐसा स्टाफ है जिससे आपके जो विभिन्न छोटे-छोटे काम है, जिसमें अगर मैं बताऊं तो आपका अगर वो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में है तो वहां कोई ऑफिसर तैनात होगा, तो वहां ऑफिसर जो भी ऑर्डर आपका देगा, चाहे वो किसी फाइल को आपका है कि आपको कोई फोटोकॉपी करनी है या फाइल को यहाँ से वहां पहुंचाना है, या वहां जो स्टाफ तैनात है जहां जो आपका ऑफिसर तैनात है उसके लिए चाय पानी की व्यवस्था करनी है, या जितने भी आपके ऑर्डर्स हैं वो दोस्तों है वो एज ए पीए काम मान सकते हैं कि आपका मल्टीटास्किंग का स्टाफ का काम होगा। अब मेरे साथ ही कई पूछ रहे थे कि क्या सर इसमें सफाई करनी पड़ेगी, तो साथियों सफाई का काम नहीं है, सफाई कर्मचारी की वैकेंसी अलग से आती है या एमटीएस।
वैकेंसीज है और इसमें आपको सफ़ाई वगैरह, ये कुक वगैरह, ये काम आपको नहीं करने पड़ेंगे, ये आपकी अच्छी बात है। इसके बाद दोस्तों जैसे कि वैकेंसी है आपकी सोशल वेलफेयर में है, आपके ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन में है, प्रिंसिपल आपके अकाउंटेंट ऑफिस में है, आपके लिग्नेंसी असेंबली सेक्रेट में सेक्रेटरीट में है, यानी दोस्तों आपकी विधानसभा में है, चीफ इलेक्ट्रॉनिक ऑफिसर में है, दिल्ली सब यानी दोस्तों जो डीएसएसबी है उसमें वैकेंसी है। तो ये बहुत अच्छी वैकेंसीज है। तो इसमें आपको कुछ भी ऐसा काम नहीं करना पड़ेगा तो दोस्तों आपको यहाँ ऐसा फील हो कि मैं तो यहाँ गलत फंस गया। आपको अच्छी खासी इसमें सैलरी मिलने वाली है। अगर मैं इसकी सैलरी की बात करूं तो दोस्तों सैलरी है वो लगभग स्टार्टिंग सैलरी आपकी तीस हजार से लेकर पैंतीस हजार के बीच सैलरी होगी। सैलरी अच्छी खासी टेंथ पास होने के बाद भी अच्छी खासी इसलिए है क्योंकि तो आप यूनियन टेरिटरी में नौकरी करने वाले हैं, यहाँ हर अलाउंसेज आपको बहुत अच्छे मिलेंगे। और दोस्तों आपको रहने के लिए अच्छा है, वो यहाँ फ्लैट भी है, वो प्रोवाइड अभी जाते ही नहीं मिलेगा, थोड़े दिनों के बाद आपको मिलने वाला है। अगर मैं दोस्तों यहाँ के प्रमोशन की बात करता हूँ, अगर मैं इस भर्ती की प्रमोशन की बात करता हूँ, जो एमटीएस है उसकी प्रमोशन की मैं बात करूँ तो दोस्तों प्रमोशन है वो आपके तीन साल के बाद प्रमोशन स्टार्ट हो जाते हैं। उसके बाद आपकी सीनियरिटी बेस पर होते हैं। आपके डिपार्टमेंट में अगर कोई पहले से एमटीएस भर्ती है तो उसका प्रमोशन होगा और उसके बाद आपका प्रमोशन होने वाला है। प्रमोशन आपके है वो चार प्रमोशन तक आपके प्रमोशन होते हैं, यानी एमटीएस से एलडीसी वगैरह तक, या दोस्तों उसमें भी आप ऊपर की पोस्ट तक पहुंच सकते हैं, इजीली पहुंच सकते हैं। उसमें दोस्तों ज्यादा कंपटीशन आपको देखने को नहीं मिलने वाला है क्यों अलग अलग डिपार्टमेंट में वैकेंसी है। टोटल पाँच सौ सड़सठ आपकी वैकेंसी है, बहुत अच्छी वैकेंसी है। सिर्फ दिल्ली में जिंदगी भर आपको नौकरी करनी है और रेगुलरली सैलरी इंक्रीज भी होती, जैसे कि डीए आपका इंक्रीज होता है तो आपका सैलरी दो तीन हजार एक्स्ट्रा बढ़ जाएगी। तो ये बहुत अच्छी आपकी नौकरी रहने वाली है। इसके बाद दोस्तों मैं बात करता हूं इस भर्ती की और बेसिक डिटेल के बारे में। जिस प्रकार आपके डाउट थे कि सर ये जो Form है वो हमें अलग अलग Form भरने पड़ेंगे, तो अगर आपने Form नहीं भरा है तो आपको एक ही Form अप्लाई करना पड़ेगा, अलग अलग Form आपको अप्लाई नहीं करने पड़ेंगे, उसी में आपको पोस्ट प्रेफरेंस है वो देनी है। और साथ में दोस्तों मैं बात करता हूं क्या एग्जाम आपके अलग अलग जो आपकी अलग अलग जो डिपार्टमेंट में एमटीएस के पोस्ट है क्या अलग अलग आपको एग्जाम देने पड़ेंगे? बिल्कुल भी नहीं, आपको सिर्फ एक एग्जाम देना है और उसके बाद आपको मेडिकल टेस्ट देना है और कुछ भी आपको नहीं करना है। अगर अच्छे मार्क्स आप लेके आते हैं तो निश्चित तौर पर आपको एमटीएस की नौकरी मिलेगी। अब दोस्तों मैं बात करता हूं एग्जाम पैटर्न की। एग्जाम पैटर्न दोस्तों आपका इसका होता है 200 मार्क्स का, 200 मार्क्स का, जिसमें 40 नंबर की जीके, 40 नंबर की आपकी रीजनिंग, 40 नंबर की मैथ, 40 नंबर की हिंदी और 40 नंबर की इंग्लिश रहने वाली। ये दोनों ऑप्शनल नहीं रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों आपकी 40-40 नंबर की होंगी। एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग होगी, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा। ये सारी डिटेल रहने वाली है। मैं अब बात करूंगा आपके एग्जाम को लेकर। एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा समय आपको नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं कि पाँच छह महीने मिल जाएंगे, दो से तीन महीने मैक्सिमम आपको बता रहा हूँ। जिस प्रकार जो आपकी इससे पिछली भर्तियां आ रही है उनके back to back exam conduct करवाए जा रहे हैं, तो हो सके तो दोस्तों विद इन आपकी टू मंथ में इस भर्ती के एग्जाम कंडक्ट करवा लिए जाएंगे। यानी लगभग आपकी है मई तक इस भर्ती के एग्जाम भी है वो होने के 99% चांसेज हैं। तो अभी से इसकी प्रिपरेशन में आप जरूर जुड़ जाएगा ताकि किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है वो आपको ना हो। बहुत अच्छी नौकरी है, हमेशा के लिए दिल्ली में नौकरी है, फैमिली को समय दे सकते हैं। संडे को दोस्तों आपका इसमें रेस्ट वगैरह भी रहता है, क्योंकि दोस्तों डिपार्टमेंट जब छुट्टी पर होगा तो आपका भी छुट्टी होने वाली है। जितने भी सरकारी आपकी छुट्टियां होती है वो आपकी सरकारी छुट्टियां होगी और अच्छी खासी नौकरी है। आप इनिशियली अगर बाद में तैयारी भी करना चाहते हैं तो इसमें आपको समय रहा वो काफी बचत रहती है। तो कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, जान तरीके से जुड़ जाइए, निश्चित तौर पर जल्द से जल्द आपका एग्जाम होने वाला है। और भी कोई डाउट है तो हम आपके लिए और वीडियो लेके आने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आगे की अपडेट भी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलेंगे साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।